Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी मेथड्स ऑफ Accident prevention के बारे में। जो भी एक्सीडेंट हो रहे हैं उनको हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, कैसे prevention दे सकते हैं, उन सब के बारे में मैं आज बताने वाली हूँ। तो देखिए, सबसे पहले क्या होता है, कोई भी एक्सीडेंट अगर हो रहा है तो उसका क्या एक अनसेफ एक्ट या एक अनसेफ कंडीशन बन रही है, ठीक है। जब अनसेफ एक्ट या कंडीशन जब बनती है, उनके बाद उसके संपर्क में आने से क्या होता है कि एक्सीडेंट होता है, ठीक है। तो क्या क्रिएट हुआ, पहले एक अनसेफ एक्ट और एक अनसेफ कंडीशन क्रिएट हुई, ठीक है। अनसेफ क्या है, एक मैकेनिकल कंडीशन भी हो सकती है और एक फिज़िकल कांटेक्ट हो सकता है कंडीशन में, ठीक है। मतलब क्या होता है, एक, एक कंडीशन बनी और फिर वो क्या हुआ, एक पर्सन उस कंडीशन के अंदर आ गया, मतलब एक्सीडेंट होने वाला है, ऊपर से सामान गिर रहा है, गिर रहा है, और क्या हुआ, एक पर्सन नीचे से गुजर गया और वो सामान उसके ऊपर गिर गया। तो क्या हुआ, ये एक अनसेफ एक्ट और कंडीशन दोनों हो गई, ठीक है। तो हम उसके लिए कैसे कैसे क्या कर सकते हैं, इसके बारे में बताया गया है कि हम कैसे मेथड्स यूज़ करके prevention दे सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, कोई भी एक्सीडेंट हो रहा है, उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले इंजीनियरिंग कंट्रोल करेंगे। उसमें क्या होगा, हम कोशिश ये करेंगे कि जो भी एक्सीडेंट्स हो रहे हैं उनको जानना और हम उनमें कैसे सेफ्टी दे सकते हैं उनके बारे में बताना, ठीक है। जब हमने एक बार ये काम कर लिया तो क्या होगा, वो जो अनसेफ एक्ट और कंडीशन है वो, वो उन पे एक कंट्रोल बन जाएगा। इस तरीके के अनसेफ एक्ट और कंडीशन नहीं होंगे फिर, और जब ये नहीं होंगे तो हम एक्सीडेंट से भी बच सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही ये जो है एलिमिनेशन ऑफ अनसेफ कंडीशंस करनी है हमको, ठीक है। एलिमिनेशन कैसे होगा, अब हमने देखा कि ये चीज़ होने से इस तरीके से ये गिरा सामान या कुछ भी हुआ तो वो हमको पता चल गया कि ये सिचुएशन क्रिएट हुई, इस वजह से एक्सीडेंट क्रिएट हुआ। तो क्या हम रोक तो सकते हैं ना, हम कोशिश तो कर सकते हैं ना उसको रोकने की, एलिमिनेट करने की वहाँ से। तो पहले क्या पॉइंट होगा, एलिमिनेट करना उसको, ठीक है। फिर क्या, रिपोर्टिंग अनसेफ कंडीशन, जो भी अनसेफ कंडीशन हुई है उसकी पहले रिपोर्टिंग कर देना कि इस तरीके की अनसेफ कंडीशन हुई है, ठीक है, इस वजह से हुई है, कहाँ हुई थी, किस समय हुई थी, कि, कितने एम्प्लॉयज़ को उसमें हार्म हुआ, ठीक है, ये सारी चीज़ें बता देना, लिख के उसे रिपोर्टिंग कर देना, बता देना। कोई भी अनसेफ एक्ट कंडीशन जो भी क्रिएट हुई है, वर्किंग टाइम पे हुई है, वॉकिंग सरफेस पे हुई है, कुछ मिसयूज़ हुआ है टूल्स का, किसकी वजह से एग्जैक्टली हुई है, वो पता होना चाहिए, ठीक है, सभी को पता होना चाहिए, तो उसे हम रोक सकते हैं। फिर क्या करें, करना है हमें करेक्शन करना है अनसेफ का एक्शंस का।
अब वो करेक्शन कैसे होगा, किस तरीके से एक्सीडेंट हुआ था पता लगा हमें, नेक्स्ट हमने उसके लिए कुछ एक्शन लिया, इस तरीके से हमने उसे करेक्ट किया, ठीक है। फिर क्या हुआ, कम्युनिकेशन हुआ। कम्युनिकेशन क्या, पता लगना, मतलब लोग एक दूसरे से बात करेंगे तभी तो पता चलेगा ना किस तरीके से वो एक्सीडेंट हुआ था, ठीक है। फिर हमने क्या करा, ये सारी चीज़ें हमें पता चल गई, इस तरीके से अनसेफ एक्ट क्रिएट हुआ, इस तरीके से अनसेफ सिचुएशन क्रिएट हुई, ठीक है। हमने सारी चीज़ें की एलिमिनेट किया, करेक्शन किया, रिपोर्टिंग की। अब अब क्या हमें क्या करना होगा, अपने एम्प्लॉयज़ को फिर ट्रेनिंग भी देना होगा। ट्रेनिंग देने से क्या होगा, इस तरीके के जो छोटे छोटे एक्सीडेंट्स हो रहे हैं उन पे कमांड बना सकें, उनको रोक सकें, उनके लिए कुछ कर सकें। तो इसके लिए ट्रेनिंग भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो भी hazards हो रहे हैं उनको आप सेफ रखने के लिए क्या कर रहे हो, hazards जो हैं उनसे बचने के लिए, एक्सीडेंट ना होने पाए, उन सब के लिए आप क्या कर रहे हो, ये पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए इसी तरीके से चार चीज़ें बताई गई हैं, ये चार स्टेजेस हैं, जिसमें क्या है, what are the biggest risk today, मतलब जब आप अपने workplace पे जा रहे हो आपको पता लग गया है कि आज की बिगेस्ट रिस्क क्या है, ठीक है। अब आप उसके लिए क्या कर सकते हो, ठीक है, आप उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हो, और जो भी कंट्रोल करते वक्त जो मुश्किलें आपने सा, मतलब सामना किया, जो भी मुश्किलें मुश्किलों का सामना किया सामना किया, जैसे what if those controls fails, ठीक है, जो भी आपने कंट्रोल्स लगाए हैं आपको लगा कि इन चीज़ें करने से हमें क्या होगा, सेफ हो जाएंगे हम। आपने जो भी कंट्रोल मेज़र्स वहाँ अप्लाई किए वो सारे क्या सक्सेस हो रहे हैं या फेल हो रहे हैं, अगर फेल हो रहे हैं तो अब आपको क्या करना है, वो फेल हुए तो अब आप कौन से ऐसे मेज़र्स करें जिनकी वजह से ये फेलियर्स आपको फेस ना करने पड़े। इस तरीके की चीज़ें क्या हैं आपको फिर से नोटिस करनी पड़ेंगी और उन पे और इम्प्लीमेंट और कमेंट करना पड़ेगा, जिससे कि क्या हो, वो आपके जो ट्रेनिंग प्रोवाइड कराएंगे आप उसमें आप जो वर्क करेंगे एग्जैक्टली जो आपने सोचा है उस अनसेफ एक्ट और कंडीशन के लिए, तो आपको पता लग पाएगा, ठीक है। ये देखिए चार मेन रीजंस होते हैं जिसकी वजह से क्या होता है एक्सीडेंट से फेस करने पड़ जाते हैं। ये जो है the top four injuries that leads to, ठीक है, फैटल कॉल फैट, जो एक्सीडेंट फैटल्स हो रहे हैं, फैटल फैटलिटीज़ हो रही हैं कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री या कहीं भी, तो वो क्या है, फॉल्स हैं, ठीक है। कोई सामान पकड़ने में कोई मुश्किल हुई है, इलेक्ट्रिक शॉक हो सकता है और आप किसी सामान से टकरा जाना भी हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके की सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। फोकस फोर hazards है ये ये फोर hazards जो हैं जो ज़्यादातर देखने को मिलते हैं, जिसकी फॉल्स, कॉचिन और बिटवीन, किसी सामान के बीच में आ जाना, दब जाना, किसी सामान से टकरा जाना, इलेक्ट्रिक शॉक हो जाना, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं कि आपको पहले हज़ार्ड आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, रिस्क कंट्रोल करना पड़ेगा, अनसेफ एक्ट कंडीशन बन रही है उनको ऑब्जर्व करना पड़ेगा, एलिमिनेट करना पड़ेगा, रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी और करेक्शन भी करना पड़ेगा। ये सारी चीज़ें जब आप कर लेते हो तो अपने वर्क प्लेस को आप सेफ बना सकते हो और ये सारे prevention हैं accident के लिए, ठीक है। कोई भी accident हो रहा है तो आप उस पर तुरंत कमेंट नहीं कर पाओगे, कमांड नहीं कर पाओगे। जो भी है आपको देखना पड़ेगा, ऑब्जर्व करना पड़ेगा, सब कुछ देखना पड़ेगा, रिपोर्टिंग क्या हुई है, किस तरीके से accident हुआ था, ये सारी चीज़ें देखने के बाद, समझने के बाद ही आप उस पर एक्शन ले पाओगे, ठीक है। तो ये मैंने आज आपको accident prevention के ऊपर बताया कि आप किस तरीके से अपने workplace को सेफ रख सकते हो, क्या किस तरीके के prevention आप दे सकते हो। देखिए prevention तो आप दे सकते हो, पर उसको अप्लाई करके खुद को सेफ रखना ये सबका काम है। तो क्या करना है, इसके लिए ट्रेनिंग भी बहुत ज़रूरी है कि किस तरीके से आप ट्रेनिंग प्रोवाइड करा रहे हो, क्योंकि जब तक ट्रेनिंग नहीं होगी तो वो क्या है नहीं समझ पाएंगे वहाँ के workplace पे जो भी एम्प्लॉयज़ हैं, जो भी वर्कर हैं वो सब। तो जो भी accidents हो रहे हैं उनको ऑब्ज़र्व करना, आप उनके लिए सेफ्टी के लिए क्या कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आपको इम्प्लीमेंट करनी पड़ेंगी। सो, ये आज था आपका accident prevention का टॉपिक कि आप कैसे accident prevention कर सकते हैं, मेथड्स ऑफ accident prevention, ये मैंने आपको बताया। So thank you.